Hello students, today in this video we are going to discuss about how to write an article. Article कैसे लिखते हैं, article क्या होता है। हालांकि इसके बारे में हम पहले तीन वीडियो आपको जारी कर चुके हैं जिनकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। article क्या होता है डिटेल में आपको जानने के लिए हमारा पहला वीडियो देखना पड़ेगा। इसमें हम एक एग्जाम्पल लेकर के आए हैं, Rain water harvesting, बारिश के पानी का संग्रहण कैसे किया जाता है, जो कि बहुत ज़रूरी हो गया है। तो ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए कि जब article लिखने के लिए आपको आता है एग्जाम में, तो उसका यदि टॉपिक Rain water harvesting का इम्पोर्टेंस यदि आता है, importance of rain water harvesting, तो आप किस तरीके से लिखेंगे वो आपको यहाँ जानना है, क्योंकि Rain water harvesting की टेक्निक को भी जानना है और उसके बारे में एक थॉट्स डेवलप हो सकें, फिर उन थॉट्स को हम सिंटैक्टिकली अपने विचारों को एक article के रूप में रख सकें, ये ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वैसे how to write an article, article कैसे लिखते हैं फिर भी हम बता देते हैं, पहले बता चुके हैं। It is significant that writing an article needs a lot of practice, a high degree of creativity and a wide range of vocabulary. बहुत महत्वपूर्ण है कि article लिखने के लिए एक तो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, बहुत अच्छी क्रिएटिविटी आपके अंदर होना चाहिए, सृजनात्मकता होनी चाहिए और आपके पास शब्द भंडार बहुत होना चाहिए। The students should cultivate a habit of reading newspapers, magazines and books of general nature. Students के अंदर उसको अपने अंदर आदत डेवलप करनी चाहिए न्यूज़पेपर पढ़ने की, मैगजीन्स पढ़ने की और जो सामान्य पुस्तकें होती हैं साइंस रिलेटेड, आर्ट रिलेटेड, उन बुक्स को पढ़ने की उसमें हैबिट होनी चाहिए, तभी उसका शब्द भंडार बढ़ सकता है। They should read articles on different topics and see how they are developed. उसको भिन्न भिन्न टॉपिकों पर article पढ़ना चाहिए ताकि वो ये देख सके कि वे कैसे डेवलप होते हैं, उनको कोई भी राइटर कैसे किसी article को डेवलप करता है ये उसको पता लग सकेगा जब वो मैगजीन्स और अन्य बुक्स का उपयोग करके आर्टिकल्स को पढ़ेगा। ये क्वेश्चन देखिए आप, write an article on importance of rain water harvesting based on the visual input. आपके सामने एक विजुअल इनपुट दिया गया है, एक दृश्य दिया गया है, इसमें Rain water harvesting की टेक्निक को बताया गया है। तो Rain water harvesting का इम्पोर्टेंस क्या होता है, इसके ऊपर article आपको लिखना है। आप जानते हैं कि बारिश के पानी का संग्रहण कितना ज़रूरी हो गया है, क्योंकि अभी हमारे अंदर ज़मीन के अंदर वाटर लेवल कम हो गया है और पानी की समस्या निकट भविष्य में पीने वाले पानी की समस्या बहुत होने वाली है। तो Rain water harvesting की टेक्निक जब भी होती है तो आप जानते हैं छत पर इसमें पानी, बारिश का पानी जब होता है तो वहाँ छत का पानी हमको नीचे एक गड्ढे में लाना होता है पाइप के द्वारा, और फिर उस गड्ढे में कुछ स्पेशल टेक्निक के द्वारा उस पानी को संग्रहण किया जाता है फिल्टर करके, ताकि हमारे आसपास का वाटर लेवल बना रहे और पानी जो नालियों में व्यस्त चला जाता है, नदी नालियों में चला जाता है, नालियों से फिर नदियों में चला जाता है, उसका हम उपयोग नहीं कर पाते हैं। तो ये टेक्निक होती है Rain water harvesting कि कैसे बारिश के पानी का हम उपयोग पीने योग्य पानी के लिए या अन्य चीज़ों के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए सरकारें भी बहुत मदद करती हैं। कई किसान बहुत समृद्ध होते हैं, वो जानते हैं कि Rain water harvesting कैसे करते हैं। आपकी स्क्रीन पर एक दिख रहा है कि किस प्रकार से किसान अपने आसपास के खेतों में एक होल करके, एक पॉन्ड, छोटा सा तालाब बना करके और ऊपर टेक्निक इस्तेमाल करके किस प्रकार से Rain water harvesting को कर सकते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि बहुत साल पहले हमारे यहाँ पानी की कोई कमी नहीं थी, झरने नदियाँ खूब आराम से बहा करते थे, कोई भी पानी की सोचा नहीं था किसी ने कि कभी हमें शुद्ध पानी, पीने योग्य पानी की प्रॉब्लम आएगी, हमें पानी को खरीदना पड़ेगा, ये समस्या। क्योंकि आप जानते हैं कि धरती पर तीन परसेंट वाटर ही पीने योग्य है, बाकी 97% सॉल्ट वाटर है, समुद्र का पानी है जो पीने योग्य नहीं है, और कुछ पीने योग्य पानी तो फ्रोजन है, बर्फ के रूप में जमा हुआ है जो हमको बाद में मिलता है। परंतु अब ग्लोबल वार्मिंग से वो पानी भी, पूरा पर्यावरण अशुद्ध हो गया है और हमें सभी तरह के प्रदूषण का सामना करना पड़ रहा है। पीने योग्य पानी की कमी हो गई है। हमारी पृथ्वी पर जो भी आपको इसमें ब्लू कलर से दिख रहा है वो 97% पार्ट पर, अ, प्योर, अ, सॉल्ट वाटर है, समुद्र का पानी है। एक एक बूंद से हमको पानी को बचाएंगे तभी हम पानी की समस्या को आगे, अ, आपको मैसेज भी कई प्रकार के देखने को मिलते होंगे। कई सरकारें इसके लिए जागरूक करती हैं, इसका आपके स्कूलों में बताया जाता है कि पानी को हमें किस प्रकार से बचाना है। वाटर इज लाइफ, पानी जीवन है और पानी ही धन है। पानी को संपदा आप नहीं मानेंगे तो आगे सभी तरह का पानी आपको खरीद, खरीदना ही पड़ेगा। अभी तो खरीद रहे हैं पर बहुत अधिक, अ, क्राइसिस आ जाएगी। पेड़ों को बचाना है क्योंकि पेड़ को यदि बचाएंगे तो वाटर लेवल हमारा संतुलित रहेगा। हमारे किसान भी आजकल बहुत जागरूक हो रहे हैं, किस प्रकार से वो खेतों में पानी को संग्रहित कर सकते हैं, इसकी कई प्रकार की स्पेशल टेक्निक वो जानते हैं और उन टेक्निक का इस्तेमाल कई समृद्ध किसान कर रहे हैं। परंतु आज भी कई तरह के अज्ञानी किसान हैं जो नहीं जानते। परंतु हमें भिन्न भिन्न साइंस के द्वारा भी साइंटिफिक तरीके जो वाटर हार्वेस्टिंग के हो सकते हैं उन सभी का इस्तेमाल करना चाहिए। यदि हमने पानी को नहीं बचाया तो एक दिन यही हालत हो जाएगी और हम बाढ़ और इस तरह की प्रॉब्लम आ जाएंगी, वातावरण ग्लोबल वार्मिंग से बिगड़ जाएगा और कुछ दिन हमारी हालत हेल्प के लायक कुछ भी नहीं बचेगी। तो Rain water harvesting का टाइटल हम लिखने के बाद में शुरुआत करेंगे। वाटर इज लाइफ, पानी जीवन है। Without water life is impossible, बिना पानी के जीवन असंभव है। Due to global warming and ceaseless falling of trees, there is a shortage of rainfall almost everywhere. Global warming के कारण और सीजलेस यानी निरंतर, कंटिन्यूअस पेड़ों का काटना, फॉलिंग ऑफ ट्रीज, पेड़, पेड़ों को काटा जा रहा है, उनको गिराया जा रहा है, ख़त्म किया जा रहा है। और ग्लोबल वार्मिंग के कारण there is a shortage of rainfall, बारिश की तो शॉर्टेज हो ही गई है, आजकल बारिश भी कम होती है। ऑलमोस्ट एवरीवेयर, लब-, लगभग सब जगह पर रेनफॉल कम हो गया है। We should make efforts to reduce its wastage for a healthy environment and safe future. इसीलिए हमें प्रयास करना चाहिए कि हम इसके पानी के वेस्टेज को कम कर सकें, रिड्यूस कर सकें और एक हेल्दी इन्वायरमेंट, एक स्वस्थ वातावरण और सुरक्षित भविष्य हम बना सकें, ये ज़रूरी है। The rainfall is decreasing every year, हर साल रेनफॉल कम हो रही है, डिक्रीज हो रही है। And whatsoever water rains goes waste due to poor draining systems. और दूसरी बात, जो बारिश का पानी है वो भी, अ, हमारा ड्रेनेज सिस्टम जो है, नालियों का सिस्टम जो है वो ख़राब है, पुअर है, अच्छा ड्रेनेज सिस्टम नहीं है। हमारे यहाँ नालियाँ भी फूटी रहती हैं, तो वो भी वेस्ट पानी, व्यर्थ का बारिश का पानी चला जाता है। We can save this water from going into drains by rain water harvesting. हम इस नालियों में जो पानी, ड्रेन्स में जो पानी फालतू जाता है बारिश का, उसको Rain water harvesting की टेक्निक से बचा सकते हैं, इसका उपयोग हम कर सकते हैं। Our rivers, ponds, wells and streams have dried. आप जानते हैं कि हमारी नदियाँ, तालाब, कुएँ, झरने सभी कुछ सूख चुके हैं। Due to building of houses and roads built by cement and other causes, the level of underground water has gone very deep. Due to building of houses, घर बन रहे हैं लगातार सब जगह पर, आप देख रहे हैं कंस्ट्रक्शन कितना बढ़ गया है, सड़कें बनाई जा रही हैं, सीमेंट की सड़कें बनाई जा रही हैं, और भी अन्य कारण हैं जिनके कारण से हमारा अंडरग्राउंड वाटर का जो लेवल है वो वेरी डीप हो गया है, बहुत गहरा हो गया है, क्योंकि हम उस पानी का जो पीने योग्य है उसका उपयोग हम अन्य बिल्डिंग कंस्ट्रक्टिव उपयोग के लिए उसको ले रहे हैं। तो ये भी हमारे पीने योग्य पानी की बड़ी प्रॉब्लम होती जा रही है। As such a great problem of drinking water has risen. और इसीलिए, अ, जैसे कि आपने देखा है कि पानी के पीने की बड़ी समस्या, अ, समस्या बढ़ गई है। It has become a difficult task for many people to get sufficient water. और ये बहुत कठिन काम हो गया है, टास्क माने कार्य, बहुत कठिन काम हो गया है कि बहुत से लोगों को हम पर्याप्त पानी नहीं दे पा रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है। To solve this problem the technique of rain water harvesting has been developed. इस समस्या के सॉल्यूशन के लिए ही, हल करने के लिए ही Rain water harvesting की तकनीकी को विकसित किया गया है।
उसका इस्तेमाल हमको करना चाहिए। इन दिस टेक्निक, इस टेक्निक में क्या होता है, there is an attempt to allow water to go deep down earth. इस टेक्निक में हम पानी को अलाउ करते हैं कि वो अंदर ज़मीन में जाए, ज़मीन के अंदर जाए। For this is a hole of dug deep, क्योंकि यहाँ इस टेक्निक में एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदा जाता है। In it pieces of brick, stones and large pebbles of sand are buried. और फिर गड्ढा खोदने के बाद में इस टेक्निक में क्या करते हैं कि ईंट है, पत्थर है और जो रेत के कंकड़ वगैरह हैं उनको वहाँ अंदर डाल दिया जाता है, उनको बरीड किया जाता है, जला दिया जाता है। फिर एक filter, it works as a filter. ये चीज़ें क्यों डाली जाती हैं? क्योंकि फिर ये फिल्टर का काम करती हैं। The rain water collected on the roofs of the houses is brought through pipes and left in these holes. फिर जो छतों पर पानी बारिश का पड़ता है उसको इकट्ठा किया जाता है, वहाँ पर पाइप के द्वारा, अ, हम उस गड्ढे तक पानी को लाते हैं। छतों का जो पानी है मकान का, उस पानी को पाइप के द्वारा हम उस गड्ढे में लाते हैं जो हमने बना के रखा हुआ है। Allowing water to get absorbed in it, और फिर पानी उसमें एब्जॉर्ब होता चला जाता है। The aim is to raise the underground water level. इस सब का उद्देश्य यही होता है कि हम जो वाटर लेवल है उसको, अंडरग्राउंड वाटर लेवल जो होता है उसको हम ऊंचा कर सकें। कई जगह आपने देखा होगा दो दो ढाई ढाई सौ फुट पर पानी निकलता ही नहीं है, इतनी समस्या होगी, और कई जगह पर बीस फुट पर भी पानी। तो ये अलग अलग जगह की समस्या है, परंतु इस अंडरग्राउंड वाटर लेवल को बढ़ाने के लिए ही हम Rain water harvesting टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं और जो बारिश का पानी आता है हम उसका सही उपयोग कर सकें, इसलिए इस टेक्निक का उपयोग होता है। This technique has also been developed near the small streams and ponds. हालांकि ये तकनीक केवल घरों में ही नहीं, ये तकनीकी छोटे-छोटे झरनों, छोटे-छोटे तालाब जो होते हैं गांव में आपने देखे होंगे रास्ते में, वहाँ भी ये तकनीकी अब विकसित हो रही है। The result have been shown an improvement, और सुधार हमको परिणाम के रूप में सुधार हमको दिख रहा है। Hence its adoption by the citizens is urged. इसीलिए इस तकनीकी को अपनाने का आग्रह, अर्ज माने आग्रह, आग्रह नागरिकों से किया जाता रहा है। Government provides technical help and also gives some economic help in order to promote it. सरकारें भी टेक्निकल हेल्प देती हैं Rain water harvesting सिस्टम बनाने के लिए और कुछ इकोनॉमिक, कुछ पैसे की मदद भी करती हैं ताकि इस चीज़ को प्रमोट किया जा सके, बढ़ावा दिया जा सके। It is the duty of the people to pay attention to this plan, और लोगों का भी ये कर्तव्य है कि वो इस प्लान की तरफ ध्यान आकर्षित करें। There are many other ways also to save water, but this is one of the best way. हालांकि और भी अन्य तरीके हो सकते हैं पानी को बचाने के, परंतु ये उन सब तरीकों में से सबसे अच्छा तरीका है Rain harvesting.
थैंक यू पूरा वीडियो देखने के लिए। आपको वीडियो पसंद आया होगा। M.P.english classes को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब आपको लाल कलर मोबाइल में दिख रहा होगा, इसको आप टच करेंगे। इसको टच करते ही ये व्हाइट कलर में बदल जाएगा। बगल में बेल आइकॉन है, घंटी, इसको दबाना ना भूलें। सबसे ऊपर का ऑप्शन आएगा ऑल, इसको आप दबाएंगे तो मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो तुरंत आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाएगा। कोई इंतजार करने की आपको जरूरत नहीं है। चैनल सब्सक्राइब करना फ्री है, एक ही बार आपको एक किसी वीडियो में एक ही बार सब्सक्राइब करना है, हर वीडियो में चैनल सब्सक्राइब नहीं करना है। और भी इस तरह की वीडियो आपको चाहिए तो हमने प्ले लिस्ट बना रखी है, आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, M.P.english classes को सर्च कीजिए, प्लेलिस्ट में जाइए, आपको ग्रामर, writing skill related, question answer related सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने article के और भी टॉपिक आपको दे रखे हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको लिंक मिल जाएंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें ताकि हम अच्छे से अच्छी वीडियो आपको बनाते रहें। Thank you.